आज आप सभी लोग पढ़ने वाले हैं चीन तपाक डम डम वाली कहानी, क्योंकि चिंतापक डैम डैम वाली कहानी आज के टाइम पर ट्रेंडिंग में चल रही है और खास करके चीन तपाक डम डम वाली कहानी को बच्चे पढ़ना बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं चीन तपाक डम डम वाली कहानी। पीपल ऑल्सो सर्च चीन तपाक डम डम वाली कहानी, चिंतापक डैम डैम वाली कहानी। आज आप सभी लोग पढ़ने वाले हैं चीन तपाक डम डम वाली कहानी, क्योंकि चिंतापक डैम डैम वाली कहानी आज के टाइम पर ट्रेंडिंग में चल रही है और खास करके चीन तपाक डम डम वाली कहानी को बच्चे पढ़ना बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं चीन तपाक डम डम वाली कहानी, चिंतापक डैम डैम वाली कहानी। ढोलकपुर नाम के गांव में छोटा भीम नाम का एक लड़का रहा करता था। वह बहुत ही ताकतवर था और जब भी वह कोई लड्डू खा लेता तो और भी ताकतवर बन जाता था, इसीलिए शुरू से बहुत ही प्यार करते थे। एक बार कुछ लुटेरे ढोलकपुर गांव में गुस्सा है और वहां लूटपाट करने लगे। यह देखकर गांव वालों ने छोटा भीम से कहा। छोटा भीम तुरंत वहां आ गया और सारे लुटेरे से बढ़ गया और सबको अपनी नानी याद दिला दी और उन्हें जेल में बंद कर दिया। छोटा भीम वैसे तो बहुत ही शांत स्वभाव का था, लेकिन वह लोगों की मदद करने के लिए लोगों से लड़ता भी था और उनसे दुश्मनी भी माल लेता था। इस तरह से छोटा भीम गांव के सभी लोगों के दिलों पर राज करता था। छोटा भीम के एक टीम थी जिसमें जग्गू था, राजू था और कालिया था। यह सब के सब छोटा भीम के दोस्त थे और वह सब एक साथ रहते थे, कहीं भी घूमने के लिए एक साथ जाते थे और एक साथ ही कोई भी चीज़ खाते थे। उसे गांव का राजा भी छोटा भीम को बहुत ही पसंद करता था और उसकी हर बात मानता था। यही चीज़ छोटा भीम को बहुत पसंद आई थी कि गांव के लोग उसे कितनी इज्जत करते हैं। छोटा भीम ने जिन लुटेरों को जेल में बंद किया था उसमें से एक लुटेरे का सरदार भी था। उन्होंने सबको जेल में लुटेरे ने एक जगह बुलाया और कहा, चीन तपाक डम डम, क्योंकि उसे यह कहने की आदत थी इसलिए वह हमेशा ऐसा ही करता रहता था। उसके सभी लुटेरे साथी जेल में एक जगह जमा हो गए। तभी उसने कहा, चीन तपाक डम डम, और इसके बाद करने लगा, हमें छोटा भीम को सबक सिखाना चाहिए वरना आगे भी वह हमारे लिए मुसीबत बनता रहेगा। फिर उन लुटेरे के सरदार ने और कहा, चीन तपाक डम डम, और इसके बाद का देना लगा कि छोटा भीम एक छोटा सा बच्चा है, लेकिन फिर भी हम उसके हाथों मार खा गए। यह सब उसके लड्डू की वजह से हो रहा है, क्योंकि लड्डू खाने की वजह से ही उसे शक्ति मिलती है। तुम में से एक साथी ने कहा कि पूरे गांव में एक ही दुकान है लड्डू की, जान लड्डू मिलती है, क्यों ना हम उसे दुकान को लूट ले ताकि छोटा भीम को लड्डू ही ना मिले और वह शक्तिहीन हो जाए। यह सुनकर डाकुओं का सरदार कहने लगा, चीन तपाक डमडम, और फिर कहा कि पहले हमें जेल से तो निकालने जाने दो। यह सुनकर एक साथी कहने लगा, सरदार जेल तो हमें दस साल की हुई है, अभी तो एक साल भी नहीं हुआ, तो हमें भागना ही होगा जेल से।
क्योंकि वह जेल नदी से गिरी हुई थी, इसीलिए सभी डाकू ने नदी में छलांग लगा दी और तैरते हुए ढोलकपुर गांव के चले गए और लड्डू की पूरी दुकान लूट ली और उसे सारे लड्डू को पानी में बाहर दिया। और डाकुओं का सरदार लड्डू को पानी में बहता हुआ देखकर कहने लगा, चीन तपाक डमडम, और फिर जोर जोर से हंसने लगा। लेकिन इतने में वहां छोटा भीम आ गया क्योंकि उसे पता चल गया था कि डाकू जेल से भाग गए हैं। और फिर छोटा भीम ने कहा कि ओ चीन तपाक डमडम, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि मुझे लड्डू खाने से ही ताकत मिलती है? ऐसा नहीं है, लड्डू मुझे पसंद है लेकिन इसे खाने से मुझे ताकत नहीं मिलती। और फिर छोटा भीम ने सभी लुटेरे की अच्छी तरह धुलाई की, उन्होंने वापस से जेल में बंद कर दिया। लुटेरे का सरदार जाते जाते भी कहने लगा, चीन तपाक डमडम।